हेलो एवरीवन, अभी इस टाइम मैं जब डे फाइव के लिए वीडियो शूट कर रहा हूँ तब तक 81 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने अपना डे फोर का काम कंप्लीट कर भी लिया है। तो ये 81 स्टूडेंट्स लिटरली बधाई के पात्र हैं और मैं देख सकता हूँ इनका नाम SSC JE की मेरिट लिस्ट में। इसी तरह से आप सभी लोग कंसिस्टेंसी से पढ़ाई करते रहोगे तो 100% सिलेक्शन हो ही जाना है। अभी चार दिन में ही आपको कॉन्फिडेंस आना शुरू हो गया होगा अगर आपने चार दिन का काम कंप्लीट किया है अभी तक। इस प्रोग्राम का पर्पज़ ही यही है कि आपका मन करे या ना करे आपको पढ़ाई करनी पड़े। तो आज डे फाइव के बारे में बात करते हैं। आज आपका सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट दिन है। डे वन से डे फोर इम्पोर्टेंट मान सकते हैं, लेकिन आज मोस्ट इम्पोर्टेंट डे है आपका। जो लोग बिगिनर हैं, जिन्होंने जस्ट अभी पढ़ाई करनी स्टार्ट की है, उनका आज द रिवीजन डे है। और जो लोग एडवांस्ड हैं, जिन्होंने इस बार का मेंस दिया था या फिर पिछली बार का प्री दिया होगा या फिर जिनका सिलेबस कंप्लीट है अच्छे से, तो उन लोगों के लिए रिवीजन डे भी है और उनके लिए फुल टेस्ट डे भी है। उनको थोड़ा ज़्यादा एफर्ट करना पड़ेगा। तो जो फुल टेस्ट देंगे, वैसे दे कोई भी सकता है फुल टेस्ट, अगर बिगिनर है वो भी देना चाहता है तो वो भी दे सकता है फुल टेस्ट, लेकिन मैंडेटरी किन लोगों के लिए है? मैंडेटरी उन लोगों के लिए है एटलीस्ट जिन्होंने इस बार मेंस लिखा था उनके लिए मैंडेटरी है, प्लस जिनका सिलेबस एक बारी के लिए पूरा हो चुका है उनके लिए मैंडेटरी है। उनको अपना फुल टेस्ट देना पड़ेगा आज। और फुल टेस्ट में आप क्या दोगे? आप SSC JE का जो PREVIOUSYEAR है 16 नवंबर 2022 का शिफ्ट वन का पेपर आप अटैम्प्ट करोगे उसी दो घंटे में, बिल्कुल उसी तरह से दो घंटे में ही करोगे। इसमें आपको टाइम ज़्यादा नहीं लेना है, बिल्कुल ईमानदारी से आपको अटैम्प्ट करना है। भले ही आप आधा कर पाओ, भले ही आप कितना भी कर पाओ, दो घंटे आपको बैठना है और पेपर देना ही है। और पेपर देने के बाद वर्चुअल लाइब्रेरी में, डे फाइव की वर्चुअल लाइब्रेरी में आपको अपडेट करने हैं अपने मार्क्स, जैसे आप पिछली बार करते थे। तो जो एडवांस बच्चे हैं, जो पहले मेंस दे चुके हैं, उनके लिए रिवीजन डे और फुल टेस्ट डे दोनों हैं। और जो बिगिनर है, जिन्होंने अभी से स्टार्ट की है पढ़ाई, उनको रिवाइज़ करना है डे वन से डे फोर का सभी काम। तो अब तक आपके टेक्निकल में जो मैं आपको चैप्टर्स दे चुका हूँ डे वन से डे फोर तक, वो है geometric design, S F D B M D, estimation and costing के पंद्रह क्वेश्चन मैंने दिए थे, आप उनको रिवाइज़ कर लेना। आगे के भी थोड़े क्वेश्चन करना चाहते हो तो कर लेना। Classification of soils, cement, fluid properties, laminar flow के सिर्फ फॉर्मूले थे, स्टोन्स और प्रॉपर्टीज़ ऑफ मटेरियल सोम का जो पहला चैप्टर है, साथ में कॉम्पैक्शन ऑफ सॉइल और लास्ट में थियोडोलाइट। ये आपको सबको सब काम मैं दे चुका हूँ अब तक, ये आपको दोबारा से रिवाइज़ करना है, प्लस इन सभी के क्वेश्चन करने हैं। अगर आपको लग रहा है ये ज़्यादा काम है तो आपको एटलीस्ट क्या करना है कि इनके बीस बीस क्वेश्चन तो आपको करने ही हैं। बीस क्वेश्चन कहाँ से मिलेंगे? SSC JE से कर सकते हो बीस क्वेश्चन, या फिर Y C T A E से कर सकते हो। Y C T A E एक किताब है जिसके अंदर पूरे देश के जितने भी अब तक एई के पेपर हुए हैं उन सब के क्वेश्चंस हैं। ये दोनों किताबें वॉल्यूम 1 और वॉल्यूम 2 मैंने अपनी ड्राइव के ऊपर अपलोड की हुई है, वो आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगी। तो आपको एटलीस्ट पहला तो रिवाइज़ करना है जो आपने पढ़ा था, और दूसरे नंबर पे 20-20 क्वेश्चन सभी के करने हैं हर एक चैप्टर के। इतना आपका मिनिमम काम आज का है। प्लस Reasoning के अंदर आपको मिक्स्ड क्वेश्चन करने हैं, कोडिंग डिकोडिंग के, ब्लड रिलेशन के, डायरेक्शन के, series, paper cutting, mirror problems and completing the figures. इन सब के क्वेश्चन आपको रैंडम वे में करने हैं। एटलीस्ट 5-5 क्वेश्चन तो सभी के करने ही हैं आपको। और प्लस जो आपने हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी जो आपने पढ़ी थी, आपको साथ के साथ उसके शॉर्ट नोट्स भी बनाने हैं। हर बार आप जो आपके पेरेंट नोट्स हैं उनसे नहीं देखोगे, आपने जो हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी में जो आपको लगा सीखा, आपने खुद से लिखी हैं जो चीज़ें, आपको उनसे रिवाइज़ करना है ताकि आपको फिर से उतना ही टाइम ना लगे जितना पहली बारी में लगा था। तो ये आपका आज का काम रहेगा।